गुड मॉर्निंग इंडिया में खबरों का रुख कर लेते हैं। पंजाब में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में हुई चूक का मामला काफी ज्यादा गर्माता दिख रहा है। वरिष्ठ वकील मनिंदर सिंह ने गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट में मामले को लेकर उठाया था। उन्होंने चीफ जस्टिस के सामने मामला रखते हुए कोर्ट से घटना पर रिपोर्ट लेने की मांग की है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब में पीएम की सुरक्षा में हुई चूक के मामले में पहले के मामले में रूप में लिस्ट भी किया है और supreme court chief justice of India Ramana, justice Suryakant और हिमा कोहली की बेंच इस मामले की सुनवाई करेगी। आपको बता दें, ये कार्रवाई आज सुबह साढ़े दस बजे से शुरू हो जाएगी। फिलहाल लॉयर्स वॉइस नाम की संस्था ने सुप्रीम कोर्ट से घटना पर रिपोर्ट लेने और दोषियों पर कार्रवाई का निर्देश देने की मांग की है। ऐसे में गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई के दौरान वरिष्ठ वकील मनिंदर सिंह ने chief justice N V Ramana की अध्यक्षता वाली बेंच के सामने पीएम की सुरक्षा में हुई चूक का मामला रखा था। उन्होंने कहा कि सुरक्षा बंदोबस्त में गंभीर चूक हुई है। इस पर चीफ जस्टिस ने उनसे पूछा कि वो कोर्ट से क्या चाहते हैं, जिसके जवाब में मनिंदर सिंह ने मामले से जुड़े सभी रिकॉर्ड भटिंडा के जिला जज के पास सुरक्षित रखने का निर्देश दिए जाने की भी बात कही। उन्होंने आगे कहा कि सुप्रीम कोर्ट इसकी जानकारी ले और पंजाब सरकार को निर्देश दे कि इस गंभीर चूक के दोषियों पर कार्रवाई होगी। तो यानी कि अब बहुत ज्यादा मामला गर्माता हुआ ये नजर आ रहा है। पीएम की सुरक्षा में चूक का ये मामला था। पंजाब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए थे, सुप्रीम कोर्ट तक ये मामला पहुंच चुका है, जिसमें सुनवाई अब आज सुबह साढ़े दस बजे होगी।